Hello friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ किस तरह से आप redmi 6 और redmi 6 से की FRP unlock कर सकते हो बिना कंप्यूटर के बहुत आसानी के साथ। तो जो मेथड बताने वाला हूँ फ्रेंड, ये क्या है, इस मेथड में जो है redmi 6 और redmi 6 है दोनों पे जो एक ही मेथड वर्क करती है, इसलिए आज की इस वीडियो में दोनों का आप लोगों को सोल्यूशन मिल जाएगा। तो किस तरह से करना है फ्रेंड, सारा कुछ आप लोगों को बताऊंगा, वीडियो एंड तक देखिए। चलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो शुरू करते हैं।
तो ये आप देख सकते हो फ्रेंड, इसमें हमारी FRP जो है लग चुकी है। ये हमारा redmi 6 और जो 6 है उस पर भी यही मेथड जो है वर्क करती है। आज की इस वीडियो आप लोगों जो मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, FRP तो लग चुकी है, पूरा पूरा बैक आ जाएंगे। जहाँ पे हम वाईफाई कनेक्ट करते हैं वहाँ पे आने के बाद क्या करना है, एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद सिंपली ऐड नेटवर्क पे क्लिक करना है। जहाँ से जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एक लिंक टाइप करना होगा W W W dot YouTube dot com, ठीक है ना। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद करना है ये। जैसे आप W W W dot YouTube dot com लिख दोगे उसके बाद आपने क्या करना है, उसको कुछ सेकंड प्रेस करके रखना है। जैसे आप उसको कुछ सेकंड प्रेस करके रखोगे तो देखिएगा इस तरह से ऑप्शन आएंगे। जो सेकंड नंबर का दिख रहा है सर्च के बाद वाला सेकंड नंबर का, उस पर जैसे आप टैप करोगे तो आप लोग यूट्यूब जो है ओपन हो जाएगा। अब जैसे ही ओपन होगा कॉर्नर पे क्लिक करना है, सेटिंग्स पे जाना है, अबाउट पे जाना है। यहाँ से आप लोगों ने क्या करना है, यूट्यूब टर्म्स ऑफ सर्विस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे इस तरह से ओके कर देना है, accept continue next no thanks. जैसे आप ये सब कर दोगे आप लोग क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। अब यहाँ जाने के बाद आप लोग थ्री डॉट्स पे जाना है, सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाना सबसे नीचे आप लोग अबाउट क्रोम दिखेगा, इस पर जैसे आप आओगे तो यहाँ पे देख पाओगे ऑपरेटिंग सिस्टम मेरा लिखा हुआ है एंड्रॉयड 9। तो इसके अनुसार हमको जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। हमारा जो है अभी ये एंड्रॉयड 9 पे है, तो हम क्या करेंगे, गूगल अकाउंट मैनेजर एंड्रॉयड 9 करके डाउनलोड करेंगे। मतलब कि गूगल अकाउंट मैनेजर वर्जन हमारा एंड्रॉयड है 9.0, तो हम 9.0 को डाउनलोड करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे सर्च कर दिया Android Google account manager 9.0, इसको हम सिंपली क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। तो अगर आपका वहाँ पे एंड्रॉयड 8 लिखा रहता एंड ऑपरेटिंग सिस्टम 8 रहता तो आप गूगल अकाउंट मैनेजर 8.0 डाउनलोड करते हैं। मतलब जो वहाँ पे वर्जन लिखा है वही वही वर्जन का जो गूगल अकाउंट मैनेजर है हमको डाउनलोड करना होगा। तो जैसे कि हमारा वर्जन 9.0, तो हमने जो यहाँ पे वर्जन 9.0 का गूगल अकाउंट मैनेजर डाउनलोड किए हैं। उस बाद जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा थ्री डॉट्स पे जाएंगे, डाउनलोड्स पे जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा डाउनलोड हो रहा है। इसके डाउनलोड होते तक हम इसको जो है इंस्टॉल कर लेते हैं। तो जैसे ही हमारा डाउनलोड हो चुका है इसको सिंपली हम इंस्टॉल जो है कर लेंगे। सेटिंग्स पे जाएंगे, अननोन सोर्सेज की परमिशन दे देंगे और इसको जो है सिंपली हम इंस्टॉल कर लेंगे। तो सॉरी फ्रेंड, मेरा कैंसिल हो गया था। तो ये देख सकते हो आप यहाँ पे इंस्टॉलिंग हो रही है, देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है। इसको सिंपली अलाउ कर देंगे हम। अलाउ करना, स्कैनिंग को हम कैंसिल कर देते हैं। तो हमारा गूगल अकाउंट मैनेजर तो हो गया हमारा इंस्टॉल। उसके बाद सेकंड हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देना है FRP bypass A P K। जैसे आप ये लिख दोगे तो देख सकते हो कि आ चुका है आप लोगों के सामने। इसको जैसे आप सर्च करोगे तो फर्स्ट नंबर की वेबसाइट से इस FRP bypass A P K को आप लोगों ने डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे कि मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, हम वेबसाइट खुल चुकी है, स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और नीचे आप लोगों ने download FRP bypass A P K लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे।
नोटिफिकेशन ब्लॉक कर देता हूँ मैं। F R P bypass A P K पे क्लिक करेंगे, ऐड आएगा उसको हम क्लोज कर देंगे और आप लोगों को डाउनलोड का मिल चुका है। जैसे आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और इसको डाउनलोड करने के बाद सिंपली हम क्या करेंगे, इसको भी इंस्टॉल जो है कर लेंगे। सबसे पहले गूगल अकाउंट मैनेजर हमारे मोबाइल के अकॉर्डिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग, उसके बाद F R P bypass A P को इंस्टॉल करेंगे और इसको इंस्टॉल करने के बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, थ्री डॉट्स पे जाके ब्राउजर साइन पे लिखा है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो जो आप ईमेल ऐड करते हो, जब अपनी ईमेल वगैरह बनाते हो, वैसे इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल के आएगा। यहाँ पे क्या करना है, कोई भी आपके पास जो भी पहले से बनी ईमेल होगी वो डाल देनी है। और ईमेल डालने के बाद आप लोगों को क्या करना है, तो सॉरी फ्रेंड मेरा ईमेल जो है गलत हो गया यहाँ पे, तो मैंने सही कर लिया। ईमेल डालने के बाद आपका जो भी ईमेल का पासवर्ड होगा वो भी यहाँ पे डाल देना है, या फिर आप नई भी ईमेल बना सकते हो। तो यहाँ पे जैसे मैं पासवर्ड गलत डाल दिया फिर से, तो यहाँ पे मैं सही पासवर्ड डालने के बाद फिर से एक बार हम नेक्स्ट करेंगे तो हमारी ईमेल जो है लॉगिन हो जाएगी। तो जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, और यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड मेरे मोबाइल में जो सिक्योरिटी लगी है इस ईमेल में, तो इसको हम नहीं डालते, मैं दूसरी ईमेल यहाँ से आप लोगों को डाल के दिखाता हूँ। तो बैक हो गया, एक बार फिर से हम F R P bypass A P को अनइंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और फिर से मैं इसको जो है ओपन करूँगा। तो जैसे हम इसको फिर से ओपन करेंगे तो यहाँ पे हम जाएंगे थ्री डॉट्स पे, ब्राउजर साइन पे, और इस बार मेरी जो वाली ईमेल जो मैंने डाला था उसमें सिक्योरिटी लगी हुई है, तो मैं दूसरी ईमेल डाल देता हूँ जो इस मोबाइल में आसानी से लॉगिन कर पाऊँ। जैसे मैंने डाल दी हूँ यहाँ पे ईमेल, उसके बाद यहाँ पे सिंपली मैं क्या करता हूँ, पासवर्ड डाल के नेक्स्ट कर देता हूँ। तो जैसे हमारे यहाँ पे नेक्स्ट हो जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे मेरा स्टेप वेरिफिकेशन देख सकते हो। जैसे आप लोग ईमेल लॉगिन होगी इस तरह से ऑटोमेटिक यहाँ पे बैक हो जाएगा ईमेल लॉगिन होते ही। अब आप लोगों ने क्या करना है, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना होगा, रिबूट कर लेना है। जैसे आपकी ईमेल ऐड हो जाएगी ऑटोमेटिकली वो जो प्रोसेस हम कर रहे थे वो ऑटोमेटिक बैक हो जाएगी इस तरीके से। अब आपको मोबाइल जो है रिबूट हो चुका है, ईमेल ऐड हो गई है हमारी वहाँ। अब क्या करेंगे, हम सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे। तो जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, तो ये आप देख पाओगे इस तरह से हमको जो है एग्री कंटिन्यू वगैरह सब कुछ करते जाना है। चेकिंग फॉर अपडेट है, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा उसके आगे checking for updates, installing update आ चुका है यहाँ पे। और यहाँ पे डोंट कॉपी पे क्लिक करेंगे हम सिंपली। उसके बाद क्या करेंगे, हम जस्ट अ सेकंड देख सकते हैं अकाउंट एडिट लिखा के आया है, क्योंकि हमने जो वहाँ पे ऐड कर दिए थे इसलिए यहाँ पे भी हमको अकाउंट एडिट लिखा के आ गया। उसके बाद क्या करेंगे, हम और नेक्स्ट करेंगे तो गेटिंग अकाउंट इन्फॉर्मेशन आएगा, इसको भी मोर मोर एक्सेप्ट कर देंगे। और फ्रेंड वीडियो पसंद वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे असिस्टेंट का आएगा, तो असिस्टेंट को मैं नेक्स्ट नेक्स्ट करके नो थैंक्स कर दूंगा, असिस्टेंट भी हमको नहीं रखना है। तो ये हमारी लोडिंग ले रही है। उसके बाद यहाँ सिंपली एग्री पे क्लिक करेंगे, कैंसिल कर दूंगा मैं असिस्टेंट को। अभी कुछ भी हम एक्टिवेट नहीं कर रहे हैं, सिंपली अपना मोबाइल जो है ऑन करेंगे हम। तो उस पर यहाँ just a second no thanks करेंगे, एडिंग द फिनिशिंग टचेस, और उसके बाद स्किप पे प्रेस करेंगे हम। तो यहाँ पे मैं स्किप दबाता हूँ, स्किप पे प्रेस करना, स्किप दिस स्टेप, नेक्स्ट करना है, फिर से थीम चूज़ करने बोलेगा, उसके बाद फाइनल प्रोसेस पे हम आ जाएंगे। तो जैसे कि आप यहाँ देख पाओगे नेक्स्ट नेक्स्ट ओके करना है, सेटअप कंप्लीट। अब जैसे यहाँ सेटअप कंप्लीट पे आप क्लिक करोगे, लोडिंग ऐप्स लिखा है, यहाँ पे आप लोगों को कुछ टाइम लगेगा, मैंने तीस सेकंड लग जाएगा। उसके बाद आप लोग मोबाइल जो है खुल जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ देखिएगा मुझे किस तरह से होगा।
लोडिंग ऐप्स होगा उसके बाद थोड़ा सा जस्ट अ सेकेंड करके हमको शो करेगा इस तरीके से, और इसके बाद हमारा मोबाइल जो है खुल जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं आप खुल चुका है। अब आप लोगों ने क्या करना है यहाँ पे कि जो हमने जो किए हैं मोबाइल को चालू होने देते हैं, F R P bypass A P के जो हमने इंस्टॉल किए थे उसको अनइंस्टॉल कर देंगे, और जो गूगल अकाउंट मैनेजर है फ्रेंड उसको हम अनइंस्टॉल नहीं करेंगे, उसको रहने दीजिए, या फिर अपने मोबाइल को एफ आर पी करने के बाद रीसेट कर दीजिए। तो यहाँ पे उसके बाद एक एप्लीकेशन डिलीट कर दिए। सिंपली अगर आप लोगों ने क्या करना है, अपनी ईमेल भी रिमूव कर देनी है मोबाइल से, और ये सब करने के बाद आप लोगों को जो एफ आर पी अनलॉक हो चुके हैं फ्रेंड, इस तरह से आप कर सकते हो redmi 6 और redmi 6a की। तो वीडियो पसंद है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं next video में, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.